क्लास 12 कि हमारे पास चेप्टर फॉर्स्ट का इंट्रोडिक्षन हमने पड़ लिया था चेप्टर फॉर्स्ट के इंट्रोडिक्षन में आपको एक इक्विलेंश रिलेशन के बारे में बताया गया था reflexive, transitive and symmetric अब उसी के बारे में हम पढ़ेंगे questions में, देखो question number first है determine each of the relations are reflexive, symmetric and transitive आपको ये बताना है कि जो भी relation आपको दिये हुए हैं वो reflexive, symmetric and transitive इन में से हैं या नहीं है first relation are in the set A एक set A दे रखा है 1, 2, 3, up to 13, 14 तक define as R is equal to relation क्या दे रखा है कि हमारे पास एक pair होगा ordered pair, x, y उसमें किस equation में होना चैए कौन सी condition satisfy करेंगे 3 x minus y is equal to 0, अब A is equal to हमारे पास क्या आजाएगा 1, 2, 3, up to 14 दे रखा है आपको A is equal to तो ये note कर लेंगे R, R हमारे पास x और y के सी क्या value put करेंगे is equal to 0 आजे हमने इसके लिए function बनाया है कि R की value अगर हम 1 put करेंगे x की value 1 put करेंगे 3 बन जाए 3 तो 3 में से 3 गटा देंगे तो y 0 आजाएगे तो y की value क्या हो जाएगे 3 means x 1 आजाएगा y 3 x की value 2 put कर देंगे y की value 6 आजाएगा x की 3 y की 9 x की 4 y की 12 अब 5 put नहीं करेंगे क्यों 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 कि 5 करेंगे तो इसकी क्या आएगी y की 15 और 15 हमारा set में include नहीं है तो इसलिए हमारे पास क्या आजाएगा 4 से 12 तक R is not reflexive R reflexive नहीं है किसे reflexive नहीं है की set है जो उसकी face value होनी चाहिए हमारे पास means 1 put कर रहे है तो answer भी 1 दे 2 put कर रहे है 2 same होना चाहिए हमारे पास दोनों elements से same होंगे तो अब देखो इसमें 1, 1, 2, 2, 3, 3 up to 1 से 14 तक है तो यहाँ इसमें कोई भी ऐसा elements नहीं है जो lie करता है not belongs to R इसलिए क्या बोल देंगे R reflexive नहीं है दूसरा है R is not symmetric not symmetric कैसे की symmetric के लिए हमारे पास होता है कि अगर A भी बिलोंग करता है R से then B A is also belongs to R अब यहाँ से हमने क्या लिए है कि 2, 6 है 2, 6 हमारा बिलोंग करता है R से बट इसका अगर हम उल्टा करेंगे 6, 2 हो जाएगा 6, 2 आ गया है कि 6, 2 इसके अंदर बिलोंग करता है नहीं करता है तो not belongs to R इसलिए क्या हो जाएगा not is symmetric थर्ड है transitive transitive के लिए हमारे पास condition दे रखी कि A B belongs to R and B C belongs to R then A C also belongs to R अब देखो 1, 3 बिलोंग करता है R से and 3, 9 अब 1, 3 था इसका लास 3 है 3 से देखते है 3, 9 3, 9 भी बिलोंग करता है R से but 1 और 9 क्या ये बिलोंग करता है R से नहीं बिलोंग करता not belongs to R इसलिए क्या बोल देंगे R is not a transitive R transitive नहीं है इसी तरह second है relation R in the set N of natural numbers defined as R is equal to X, Y such that Y is equal to X plus 5 and X अब हमारे पास condition दे रखी कि X है वो less than 4 होगा X की value 4 से कम होगी और condition हमारे पास है कि N natural numbers के लिए है Y क्या आजेगा X plus 5 के equal आएगा तो हमारे पास relation बनाएंगे क्या X की value 4 से कम होगी तो it means 1, 2, 3 ये value रखेंगे X की value 1 put कर देंगे 1 plus 5, 6 हो जाएगी तो Y क्या आजेगा 6 1, 6 हो गया X की value 2 put कर देंगे 2 plus 5, 7 तो Y की value 7 आजेगी 3 put करेंगे तो क्या आजेगी 8 तो हमारे पास relation क्या आया 1, 6, 2, 7, 3, 8 ये 3 पेर आजेएगी अब reflexive के लिए फिर वही condition है हमारे पास के same digit होने चीए अब 1, 1 है 2, 2 not belongs to R so R is not a reflexive second हमारे पास क्या 1, 6 बिलों करता है R से बट क्या इसका उल्टा कर देंगे 6, 1 6, 1 बिलों करता है नहीं बिलों करता है इसमें नहीं है तो क्या बहुल देंगे 6, 1 not belongs to R so R is not a symmetric है third condition आती है now there is no pair in R such that x, y and y, z belongs to R अब देखो 1, 6 ले लिया but 6 6 related होना चाहिए next element तो 6 related है नहीं इसी तरह अगर ये pair ले हम तो 7 से related भी नहीं है कोई अगर ये pair लें कि x, y बिलोंग करता है then y, z भी बिलोंग करें then x, z cannot belong to R so R is not a transitive third है relation R in the set A is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6 A set में दे रखे है element 1, 2, 3, 4, 5, 6 और R हमें क्या दे रखा है कि x, y का ऐसा pair है y is divisible by x जो y है वो divide होगा x से अगर y x से divide होगा तो हर number अपने आप से divide होता है तो एक तो हम क्या लिख लेंगे सब इन numbers का लिखेंगे क्या आजएगा 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6 6 तक थे हमारे पास digit है उसके बाद देखो 1, 2 क्योंकि 1 से तो और एक number divide होगा तो 1, 2 लिख देंगे 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6 उसके बाद हमारे पास क्या आया 4, 2 से divide होजएगा 4, फिर 6 भी 2 से divide होगा फिर 6 से 3 से divide होजएगा तो यह हमारे पास relation आएंगे अब देखो इसके अंदर reflexive में सबसे पहली condition क्या होती है कि face होना चाहिए उसका तो 1, 1, 2, 2 यह सभी क्या belong करते हैं R से belong करते है R से तो क्या बोल देंगे So R is a reflexive दूसरा क्या आता है कि 2 R belongs to R कि जो 2, 4 है आपके पास वो belong करता है R से तो क्या 4, 2 भी belong करता है R से 4, 2 belong नहीं करता नहीं करता तो हम इसको क्या बोल देंगे then R is not a symmetric कि R symmetric नहीं है थर्ड आता है हमारे पास 1, 2 belongs to R 1, 2 है वो R से belong करता है and 2 से related फिर कौन है 2 से related 4 भी और 6 भी है मर जी है कोई भी ले सकते है 2, 4 भी belong करता है R से then 1, 4 है 1, 4 भी इसमें belong करता है हाँ 1, 4 भी यहानिक रख़ा है belong करता है then 1, 4 also belongs to R so R is transitive इसलिए हम क्या बोल देंगे R क्या हमारे पास transitive for relation R in the set Z Z means हमारे पास क्या है integer of all integers define as R is equal to X Y such that X minus Y is an integer X minus Y हमारे पास क्या है integer R is equal to X Y such that X minus Y is an integer for every X belongs to Z हर एक X है वो belong करेगा integer से अब X X कोई भी number है X X means अगर हमने 1 integer है तो 1, 1 भी ले सकते हैं क्यों क्योंकि 1 minus 1 क्या आजाएगा 0 आजाएगा और 0 भी क्या है integer आएगा तो हम same elements लेके दिखाएगे तो क्या लिके देंगे X X belongs to R as X minus X is equal to 0 is an integer 0 क्या है integer है यार इस रिफ्लेक्सिव हो जाएगा दूसरा हमारे पास क्या X Y belongs to Z X Y है वो belong करेगा R से क्योंकि कोई भी number रख लो X और Y के value कोई भी रख लो मान लिए 2 और 5 रख ली मैंने ये 2 रख ली है 2 minus 5 क्या आजाएगा minus 3 आजाएगा और minus 3 क्या है के integer तो क्या लिख दे दे X minus Y is then integer फिर हम एद दो एकना इसका reverse करेंगे तो क्या हो जाएगा 5 और 2 अब 5 minus 2 करेंगे Y minus X होगा ना तो क्या लिख देंगे 2 minus 5 5 लिख देंगे 2 minus 5 क्या आजाएगा minus 3 आजाएगा ये भी क्या है integer है तो हम क्या बोल देंगे कि X minus Y ये Y minus X है हम कुछ भी कर लेंगे लेकिन दोनों क्या करेंगे एक दूसरे से बिलोंग कर रहे हैं और दोनों R के अंदर लाई कर रहे हैं तो belongs to R आगा इसलिए ये भी क्या होगा integer then क्या हो जाएगा R is a symmetric next है XY belongs to R और YZ XY और YZ दोनों R से बिलोंग करते हैं इसका मेनिक क्या X minus Y और Y minus Z दोनों क्या हैं integer से तो X minus Z भी क्या आना चाहिए integer आना चाहिए अब ये दो हमारे पास possible है इसकी value 1 रख ले इसकी 2 रख ले इसकी 2 रख ले इसकी 4 रख ले तो 1, 4 भी हमारे पास क्या होगा integer क्योंकि 1 और 4 का difference क्या आएगा minus 3 और minus 3 क्या है कि integer है तो क्या बोल देंगे R is a transitive next है fifth R is equal to XY such that X and Y work at same place अब ये दे रखा है R हमारे पास से कैसर relation है जिसके अंदर दो elements है X और Y और X और Y human being है जो की same place पे काम करते हैं अब देखो XX belongs to R X and X work at same place है अब देखो दोनों अगर हम same लिख देंगे कि XX है तो वही बात हो गई ना कि जब दो बंदे एक जगे पे काम कर रहे है तो दोनों में से एक नाम मैंने अब कोई भी है उसका nickname ले लिए हम कि एक सोनू नाम का कोई भी है मान लिए है उसी को सोनू का ही दूसरा नाम अगर हम लिखते हैं तो मान लिए सुमित है आपके पास है तो सोनू और सुमित है तो equal जब दुन्नों नाम ही एक बंदे के हैं तो हैं तो equal तो इसलिए क्या बोलनेंगे x x belongs to r then r is a reflexive दूसरा है if x y belongs to r then x and y work at same place x भी वही काम करता है x भी वही काम करता है और जो y है वो भी वही काम करता है तो x y belong करते है r से relation से अब दूसरा में क्या करना है इसका उल्टा करना है की y belongs to x y x भी बिलोग करेगा r से क्योंकि जहाँ y काम करता है वही x काम करता है तो क्या बोल देंगे y x है वो भी r से बिलोग करेगा so r is a symmetric third है मारे पास ki x और y X भी यहां काम करता है, Y भी यहां काम करता है फिर third condition क्या आ गई कि Y भी यहां काम करता है Z भी यहां काम करता है, जहां Y काम करता है वही Z करते हैं, तो क्या X और Z भी यह की जगे पर काम करते हैं तो इसलिए क्या बोल देंगे, X, Z belongs to R So X and Z work at the same place So R is a transitive जब भी आपके पास कोई भी same locality के लिए आ जाता है या same place के लिए आ जाता है तो उसमें हमेशा तीनों चीज़ कंडिशन सेटिस्फाई होंगे Second is clearly, अब देखो X, Y, such that X and Y live in the same locality X और Y दोनों same locality में रहते हैं एक ही जगे पर रहते हैं तो क्या करेंगे, clearly अब X, X means दोनों एक ही जगे पर रहते हैं तो दोनों में से कोई भी नाम लिख दो कि ये भी वही रहते हैं ये भी वही है, तो same locality तो क्या भी देंगे, X, X belongs to R As X and X in, same human being एक ही आदमी है, एक ही आदमी है तो एक ही जगे पर रहेगा तो Y, X belongs to R, so Y and X is also live in same locality, R is a symmetric थर्ड है, X, Y belongs to R जहां X रहता, वहीं Y रहता और जहां Y रहता, वहीं Z रहता है तो X और Z भी same जग है पर हैं तो क्या लिख देंगे, कि X, Z belongs to R R is a transitive नेक्स्ट है, C R is equal to X, Y such that X is exactly 7 cm taller than Y X है, वह 7 cm taller than Y X है, वह Y से 7 cm बड़ा है, लंबा है Now, X, X not belongs to R तो अब हम देखते हैं, X not equal to X है क्योंकि कोई भी, अगर आपको यह बोल दिया कि एक चीज़, वह दूसरी चीज़ से 7 cm बड़ी है तो वह दुन्नों equal तो होई नहीं सकती जब conditions में उनकी दे रखी किये अगर हमारे पास 1 है, तो यह 8 है क्या यह दुन्नों equal हो सकती है, नहीं हो सकती तो क्या बोल देंगे, X, X not belongs to R Since woman being X cannot be taller than himself कोई भी woman being X है वह अपने आप से 7 cm लंबा नहीं हो सकता इसलिए R is not reflexive Second and now, let XY belongs to R अब XY हो बिलोंग करता है R से It means X बड़ा है और Y छोटा है अगर X हमारे पास 1 है, तो Y कितना है? 8 X is exactly 7 cm taller than Y Then Y is not taller than X तो क्या बोल देंगे कि Y हो बड़ा है नहीं बोल सकते So Y X not belongs to R तो Y X वो बिलोंग नहीं करेग R से तो R is a not symmetric Third condition XY belongs and Y Z belongs to R X is exactly 7 cm taller than Y अगर X हमारे पास 1 है तो Y कितना है? अब यह है, यह हमारे पास कितना होगा? 8 तो यह इस से 7 बड़ा है तो यह मारे पास कितना हो जाएगा? 1 और Y हमारे पास कितना हो जाएगा? 1 है तो यह 7 cm बड़ा होना जाएगा तो यह हमारे पास किसमें जाएगा? negative में चला जाएगा क्या आजएगा? negative में 7 आजएगा क्योंकि इतना ही कम है तो इन दोनों का difference हमारे पास minus 8 आजएगा इनका difference कितना होना जाए? 7 तो अब देखो 8 और minus 18 में difference देखते है तो हमारा कितना आएगा? 14 का difference आजएगा 7 का यहाँ है 7 का यहाँ कितना difference हो गया? 14 तो हम क्या बोल देंगे X है वो 7 cm बड़ा है Y से means X हमारे पास यह है और यह Y है और यह Z है मान लिया ठीक है? तो इन्होंने बोल दिया कि Y आपके पास है यह और यह आपके पास है X तो इससे बड़ा है अब दूसरी condition क्या है? इसमें तो यह बोल दिया कि Y से बड़ा है X फिर इस condition में हम क्या बोल देंगे? कि Z से बड़ा है Y Z से बड़ा है Z हमारे पास ये है, तब हमारे पास भाई ये, तो क्या X और Z है, इन दोनों में difference कितना आया, 7 का difference है, इन दोनों में difference कितने का है, 7 का, तो इसमें और इसमें difference कितना हो गया, 7 प्लस 7, 14 का difference हो गया, लेकिन उमें difference कितना चाहिए, 7 का, तो 7 नहीं है, तो क्या बोल देंगे, X is exactly 14 cm taller than z, so xz not belongs to r, r is not a transitive, next r is equal to xy such that x is wife of a y, x है वो wife है, kis की y की, now xx not belongs to r, क्यों x है, xx वो belong नहीं करेगा, क्यों, क्योंकि since x cannot be wife of herself, जो x है, वो खुद की wife नहीं हो सकता, ठीक है, तो इसलिए कि आप बोल देंगे, x is cannot be wife of herself, वो खुद की wife नहीं हो सकते, तो r is not a reflexive, दूसरा आता है, हमारे पास xy belongs to r, कि x है, वो wife है, किसकी y की, तो कैसा possible है, कि y is not wife of x, y है, वो तो x की wife नहीं हो सकती, क्योंकि जब wife यहाँ पर हमारे पास क्या बोल रहे है, x is the wife of wife, तो y हमारे पास husband है, और यह wife है, तो कैसा possible हो सकता है, कि यह wife हो जाए, और यह husband नहीं हो सकता, so y x not belongs to r, r is not symmetric, इसलिए हम क्या बॉल देंगे, जो r है, वो symmetric है, नहीं है, next हमारे पास आता है, third, xy and yz belongs to r, x is wife of y, अब first में क्या दे दिया, x है, वो wife है y की, and y is wife of z, और फिर y है, वो z की wife दे दी, बट यह तो possible है ही नहीं, क्योंकि अगर x हमारे पास wife है y की, यह हमारे पास wife है, यह husband है, तो कैसा possible है, यह husband है, यह किसी की wife हो जाएगा, नहीं हो सकता, तो क्या बॉल देंगे, this is not possible, also does not imply that x is the wife of z, इसलिए x है, वो z की wife नहीं हो सकती, so xz not belongs to r, r is not a transitive, next है, r is equal to xy, such that x is father of a y, x is father of y, x वो father है y के, अब x x not belongs to r, क्यों, क्योंकि as x cannot be the father of himself, x है, वो खुद का father नहीं हो सकता, अगर वो खुद का father नहीं हो सकता, तो r से belong नहीं करेगा, क्योंकि हमें तो reflexion में क्या होता है, कि उसको जो भी है, itself होना जरूरी है, itself नहीं है, तो not belongs to r, इसलिए हम क्या बोल देंगे not a reflexion, दूसरा है, हमार पास x y belongs to r, x is the father of y, x father है y के, but y cannot be father of x, बट जो y है, वो father नहीं हो सकते x के, अगर x है, वो father है y का, means यह आपके पास father है, यह son है, तो यह तो possible नहीं है, ना, कि यह father हो जाएं, और यह son हो जाएं, then क्या बोल देंगे, y x not belongs to r, r is not a symmetric, next time, let x y belongs to r, and y z not belongs to r, क्योंकि x है, वो father हो सकता है y का, but y is father of z, यह तो possible है, नहीं कि y है, वो father of z हो जाएं, और उसके बाद क्या आजएगा, x is not the father of z, अब यह देखो, हमार पास, x is the father of a y, x है, वो father है, किसके, y के, means y son है, और यह क्या आपके पास father, and y is the father of a z, फिर y है, वो father है, किसके, z के, बट यह तो नहीं हो सकता ना, कि यह है, यह इसके भी father हो जाएं, नहीं हो सकते, grandfather हो सकते, बट father, नहीं हो सकते, तो क्या बॉल देंगे, x is not the father of a z, so x z not belongs to r, r is not a transitive, next question number two, show that the relation r, in the set r of a real numbers, define as r is equal to a b, और हमें a b में condition क्या दे रखी है, कि a हमारे पास क्या होगा, less than, या equal to b square, is neither reflexive, nor symmetric, nor transitive, अब r है, है, हमारे पास real number है, real number में से लेक के दिखते हैं, r हमारे पास यह दे रखा है, relation इस condition पे, it can be observed that 1 by 2, अब वो कोई भी number है, a की value मान लिए, a हमने 1 by 2 ले लिया, तो a y है, हमारे पास 1 by 2, 1 by 2, a और b दोनों same नहीं हो सकते, क्योंकि हमें reflexive के लिए तो condition नहीं होती है, कि दोनों same हो जहें, बड़ दोनों same तो नहीं हो सकते, को b b, ऐसा नहीं हो सकता, so, since 1 by 2 है, वो क्या नहीं हो सकता, कि 1 by 2 के all, अगर square करेंगे, तो वो उससे छोटा आएगा, यह तो possible नहीं है, यहां तो क्या आना चीए, इससे बड़ा आना चीए, तो क्या बोल देंगे, r is not a reflexive, now 1, 4 belongs to r, अब हमने ले लिया 1 और 4, 1 for r से बिलोंग करते हैं, तो condition क्या है, a less than या equal to b square, यहां क्या आजएगा, 1 है, वो हमारे पास less than होगा, किस से 4 square से, but 4 is not less than 1 square, यह तो possible नहीं है, कि जो 4 है, वो हमारे पास 1 के square से less होगा, यह तो possible नहीं है, नहीं है, तो क्या बोलनेंगे, 4 1 not belongs to r, r is not a symmetric, थर्ड है, हमारे पास 3 2, और 2 and 1.5 belongs to r, 3 2, first condition से क्या लिख देंगे, कि 3 है, वो less है, किस से 2 के square से, and second condition क्या है, 2 less है, किस से 1.5 के square से less है, बट 3 और 1.5 से जब हम देखते हैं, तो क्या 3 है, वो 1.5 के square से less है, नहीं है, वो तो उसे greater है, greater है, कितना, 2.25 greater है, तो क्या बोल देंगे, 3 और 1.5 not belongs to r, so r is not a transitive, next question number 3, check whether the relation r, define in the set, 1, 2, 3, 4, 5, 6, आपको एक relation r दे रखा है, और set दे रखा है, 1 से 6 तक, as r is equal to a, b, such that b is equal to a plus a, 1, is reflexive symmetrical transitive, check करना हमें, a हमारे पास दे रखा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a, b हमारे पास क्या b is equal to a plus 1, means b बड़ा होगा a से, एक ज्यादा, तो a अगर हमारे पास 1 है, तो b 2, यह 2 है, तो 3, यह 3, 4, 4, 5, 5, 6, इसे आगे हम जाने सकते, क्योंकि अगर यह 6 रख दिया, तो 7 आएगा, 7 set के अंदर नहीं है, अब हमारे पास देखो, क्या इसके अंदर 1, 1, 2, 2, same है, नहीं है, तो क्या लिख देंगे, 1, 1, 2, 2, up to not belongs to r, और not belongs to r आ जाएगा, थर्ड है, 1, 2 belongs to r, and 2, 3 also belongs to r, बट 1 और 3 है, क्या वो बिलोंगरता है, not belongs to r, so r is not transitive, next है, question no. 4, show that the relation r, in r, define as r is equal to a, such that a less than a equal to b, is reflexive and transitive, but not as metric, अब आपको दे रखा है, a, b हमारे पास दो ऐसे number है, और condition क्या दे रखी है, कि a है, वो less than, या equal to b होगा, clearly a, a, अब यहां भी a ले लिया, क्योंकि equal के लिए दे रखा है, तो a, a belongs to r आ जाएगा, क्योंकि a is equal to a, so r is reflexive, दूसरा हमने क्या ले लिया, two और four ले लिये, दो डिजट है, two four belongs to r, क्योंकि condition क्या है, या तो इसके equal हो सकता है, या इससे less होगा, तो two less than four है, but four do not belongs to r, क्योंकि जो four है, वो क्या है, two से बड़ा है, तो इसलिए not belongs to आ जाएगा, और क्या आजाएगा, r is not a symmetric, r is metric नहीं हो सकता, third है, मारे पास a, b, and b, c, दोनों belong करते है, r, same, then, अगर ये मारे पास क्या है, a है, वो less है, कि से b, same, means a हमारे पास one है, और b हमारे पास क्या है, three, अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये three है, तो ये इससे बड़ा लेना, ये इससे, तीसलिए क्या बोल देंगे, a है, वो less than, is equal to b है, और b है, वो less than, is equal to c है, then a है, वो less than, is equal to c हो जाएगा, then a, c also belongs to r, so r is a transitive, next question number five, check whether the relation r, in r, define as r, is equal to a, b, such that a, less than, is equal to b, q, अब condition दे रखी, a less than, is equal to b, q, q, so r is equal to a, b, a less than, is equal to b, q, it is observe that, हमने observe कि, 1 by 2, a की value मान लिया, हमने ले ले ली, 1 by 2, तो क्या, 1 by 2 का q क्यूब करेंगे, वो equal आएगा, नहीं आएगा, 1 by 2, 1 by 2, same digit होना ची, 1 by 2, 1 by 2 ले लिया, not belongs to r, क्यों, क्योंकि 1 by 2 है, वो less आएगा, sorry, greater आएगा, किस से 1 by 2 के, q, q, 1 by 2 का q, क्या आजेगा, 1 by 8 आजेगा, ये 1 by 2 है, और ये 1 by 8, कौन बढ़ा है, 1 by 2 बढ़ा है, तो ये तो हमार पास condition नहीं हो, satisfied, तो क्या बॉल देंगे, r is not a reflexive, कि r है, वो reflexive, नहीं है, next time, now, 1, 2, belongs to r, then, इस मेनिंग क्या है, कि 1 है, वो less than है, किस से 2 क्यूब से 2 का क्यूब 8 हो जाएगा, 8 से less है, 1, and 2, 1 not belongs to r, अगर 1 का q, 2 का q क्यूब कर देंगे, तो वो तो greater आजेगा, less नहीं आएगा, तो इसलिए क्या आजेगा, not belongs to r, so r is not a symmetric, third है, 3, 3 by 2, और 3 by 2, 6 by 5, अब देखो, यहां भी condition क्या है, कि 3 से हमारे पास, less 3 by 2 का q, 3 less है, किस से 3 by 2 के q, क्यूब से, क्योंकि 3 by 2 का q क्यूब कर देंगे, 3, 3 जा, 23 की और 3 की, 27 by 8 आजेगा, और 27 by 8 को, अगर हम solve करेंगे, 8, 3 जा, 24, 3 point something आएगा, तो 3 से तो बढ़ा आएगा, तो एक condition होगी, satisfy, तूसरी condition क्या, 3 by 2 और 6 by 5, अब 3 by 2 है, वो हमारे पास less होगा, किस से 6 by 5 के q, क्यूब से, इसी तरह यह हो जाएगा, 216 by 125 को solve करेंगे, तो इससे कम आएगा, बटे, जो 3 और 6 by 5 है, वो not belongs to R, क्यों क्योंकि, 3 as it is रख्या, और 6 by 5 का q क्यूब करेंगे, 6 by 5 का q, 216 by 125, इसको solve करेंगे, 2 point something, 1 point something आजेगा, 1 point something आएगा, तो यह तो 3 से, less आगया, तो 3 greater आगया, तो not belongs to R, तो R is not a transitive, next question number 6, show that the relation R, in the set 1, 2, 3, given by R is equal to 1, 2, 2, 1, it's symmetric but neither reflexive nor transitive, आपको एक condition दी रही है, और यह बोल रखा है, कि स्मेट्रिक है, बट reflexive और transitive नहीं है, A के अंदर set, के अंदर element क्या, 1, 2, 3, एक relation R on A is defined, एक हमने कोई relation define कर रखा है, और उसके अंदर element क्या, 1, 2, 2, 1, अब देखो, 1, 1, 2, 2, 3, 3, यह elements आने चाहिए, अगर reflexive है तो, तो not belongs to R, so R is not reflexive, दूसरा symmetric के लिए क्या होता है, 1, 2 belongs to R, इसका उल्टा कर देंगे, क्या आएगा, 2, 1, वो भी belong करता है R से, तो क्या होजएगा, R is symmetric, थर्ड क्या है, 1, 2 belongs to R, and 2, 1 belongs to R, बट 1, 1 not belongs to R, so R is not a transitive, R transitive नहीं हो सकता, यह थी हमारी exercise 1.1 के question 1 to 6, next questions हम next video में करेंगे, okay, thank you,